डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम तीसरा पाठ जिसका नाम धातु एवं अधातु है, उसमें धातुओं की प्राप्ति के लिए जो अंतिम पॉइंट है, अंतिम चरण है कि धातुओं का परिष्करण किस प्रकार से किया जाता है। परिष्करण का मतलब है कि शुद्ध धातु कैसे प्राप्त की जाती है, उसके बारे में समझेंगे। इससे पहले थोड़ा हम ये जान लें कि पिछले वीडियोज में हमने क्या पढ़ा था। हमने धातुओं की प्राप्ति के लिए धातुओं को उनकी सक्रियता श्रेणी के आधार पर अलग-अलग तीन विधियों से प्राप्त किया था, जैसे खनिज से अयस्क और अयस्क का सांद्रण, और जो निम्न अभिक्रियाशील धातुएं हैं उनको किस प्रकार से शुद्ध किया जाता है सल्फाइड अयस्क के द्वारा, भर्जन के द्वारा, फिर धातु। मध्यम अभिक्रियाशील धातुएं हैं उनको किस प्रकार से प्राप्त किया जाता है, और उच्च अभिक्रियाशील धातुएं हैं उनको किस प्रकार से प्राप्त किया जाता है। इन तीनों के बारे में हमने अलग-अलग वीडियो में पहले पढ़ा है। अब हम यहाँ पर ये पढ़ेंगे कि जब इन धातुओं को शुद्ध अवस्था में प्राप्त किया जाता है तो ये बिल्कुल शुद्ध अवस्था में प्राप्त नहीं होती हैं, इसलिए हम सबसे अंत में एक पॉइंट और पढ़ते हैं कि धातुओं का परिष्करण, यानी कि अभी भी इन धातुओं में कुछ अशुद्धियां हैं तो उन अशुद्धियों को दूर करने के लिए हम परिष्करण करेंगे, और परिष्करण के लिए हम विद्युत अपघटनी परिष्करण काम में लेंगे। ठीक है, तो चलिए अपन बात करते हैं अपने पाठ में दिए गए टॉपिक के अनुसार। यह रहा धातुओं का परिष्करण कि शुद्ध धातुओं को अपन इस विद्युत अपघटनी विधि के द्वारा, जैसा कि चित्र में आप देख पा रहे हो, एक उपकरण है, इसमें प्राप्त करेंगे। तो यहाँ लिखा है कि ऊपर वर्णित विभिन्न अपचयन प्रक्रमों से प्राप्त धातुएं पूर्ण रूप से शुद्ध नहीं होती हैं। ऊपर वर्णित कौन सी हैं? जो हमने निम्न अभिक्रियाशील धातुओं को प्राप्त करने के बारे में पढ़ा था, मध्यम अभिक्रियाशील धातुओं को प्राप्त करने के लिए पढ़ा था, और उच्च अभिक्रियाशील धातुओं को प्राप्त करने के लिए जो हमने तरीके या जो विधियां, जो मेथड्स हमने पढ़े थे, जो प्रक्रम हमने पढ़े थे, उसमें वो शुद्ध धातु प्राप्त नहीं हुई है हमें। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, वो जो धातुएं प्राप्त हमें अशुद्ध अवस्था में हुई थी उनमें कुछ अशुद्धियां अभी भी मिली हुई हैं, तो बिल्कुल पूर्ण रूप से शुद्ध धातु प्राप्त करने के लिए हम यहाँ पर धातुओं का परिष्करण पढ़ेंगे। ठीक है, इनमें अपद्रव्य होते हैं। अपद्रव्य का मतलब होता है अशुद्धियां, यानी कि हमने धातुओं की शुद्धि करने के लिए जो निस्तापन, भर्जन, ठीक है, अपचयन, वो सारी जो विधियां हमने पढ़ी थी पहले पिछले तीन वीडियोज में, उनमें कुछ अशुद्धियां रह गई हैं, उन अशुद्धियों को अपद्रव्य कहते हैं। विज्ञान की भाषा में क्या कहेंगे उसको? अपद्रव्य। इन अपद्रव्य अशुद्धियों को हटाकर ही शुद्ध धातु प्राप्त की जा सकती है, क्योंकि जब कोई धातु के अंदर अशुद्धि मिली हुई है उसको हटाएंगे तभी तो शुद्ध धातु प्राप्त होगी, ठीक है। तो आगे देखो यहाँ लिखा है कि धातुओं से अपद्रव्य को हटाने के लिए सबसे अधिक प्रचलित विधि विद्युत अपघटनी परिष्करण है। कहने का मतलब यह है कि हम यहाँ पर जो अशुद्ध धातुएं हैं उनमें कुछ अशुद्धियां मिली हुई हैं, उनको हटाने के लिए विद्युत अपघटनी परिष्करण विधि काम में लेंगे, ठीक है, ये विधि काम में लेंगे। तो देखते हैं चलिए ये क्या विधि है और इसमें किस प्रकार से अपन इसको काम में लेते हैं। तो हेडिंग है विद्युत अपघटनी परिष्करण। कॉपर, कॉपर यानी तांबा, जिंक जिसे अपन जस्ता भी कहते हैं, टिन, देखो टिन भी एक धातु है जिसका प्रतीक चिन्ह होता है एस एन। क्या होता है? एस एन, प्रतीक चिन्ह एस एन। निकल, निकल भी एक धातु है जिसका प्रतीक चिन्ह होता है एन आई, ठीक है, एन आई होता है निकल धातु, ये आई हो गया। और सिल्वर यानी चांदी, एच जी जिसको कहते हैं, गोल्ड यानी कि सोना, ए यू जिसका प्रतीक चिन्ह है, ठीक है, आदि जैसी अनेक धातुओं का परिष्करण विद्युत अपघटन द्वारा किया जाता है। मुख्य रूप से copper, zinc, tin, nickel, silver और गोल्ड, इनका अपन क्या करते हैं, विद्युत अपघटन परिष्करण विधि द्वारा शुद्ध करते हैं। इस प्रक्रम में अशुद्ध धातु को एनोड तथा शुद्ध धातु की पतली परत को कैथोड बनाया जाता है। तो देखो पहले इस चित्र के अनुसार अपन समझते हैं, इस लाइन में समझ में आएगा। ये अपने पास एक उपकरण है, देख पा रहे हैं आप, ठीक है, ये बर्तन ले लिया आपने, ठीक है, उपकरण ले लिया। इसमें यहाँ पर ये बैटरी है, सेल जोड़ दिया, प्लस जो सिरा होता है वो हमेशा एनोड होता है। क्या होता है वो? एनोड। और माइनस वाला जो छोर होता है, जो किनारा होता है, वो कैथोड होता है, ठीक है, वो कैथोड है। तो यहाँ पर हमने जो एनोड के ऊपर ये जो यहाँ ये लिया है, ये बता रहा है कि इस प्रकरण में अशुद्ध धातु को एनोड, तो एनोड पे तो कौन सी धातु लेंगे, अशुद्ध धातु का ले लिया अपन ने। जैसे कॉपर की अपन बात करें तो कॉपर का ये एग्जाम्पल है, तो इसमें कॉपर धातु अशुद्ध का हमने यहाँ पर एक टुकड़ा ले लिया, ठीक है। और शुद्ध धातु की पतली परत को कैथोड पे, और कैथोड पे जो धातु ली ये भी कॉपर की है, लेकिन ये शुद्ध धातु है, ये कैसी है, शुद्ध धातु है, कैथोड बना दिया। धातु के लवण विलयन का उपयोग, अब देखो जो धातु अपन शुद्ध कर रहे हैं उसी का लवण विलयन लेंगे। जैसे कॉपर की बात चल रही है, इसमें कॉपर, ये कॉपर का अशुद्ध धातु का टुकड़ा हो गया या छड़ हो गई, ठीक है, और ये शुद्ध धातु की छड़ हो गई। यहाँ जो अंदर अपन ने विलयन इसमें भरा है, ठीक है, वो है कॉपर का ही लवण, तो कॉपर का लवण अपन ले लेंगे कॉपर सल्फेट। क्या ले लेंगे, कॉपर सल्फेट ले लेंगे।
तो थोड़ी इसमें मात्रा अम्ल की मात्रा भी होती है ताकि धारा प्रवाहित हो सके अच्छी प्रकार से। तो कॉपर सल्फेट का अपने विलयन ले लिया इसमें, ठीक है। तो यहाँ लिखा है धातु के लवण विलयन, यानी कि धातु का लवण विलयन कॉपर सल्फेट की बात कर रहा है। विलयन का उपयोग विद्युत अपघट्य के रूप में होता है। तो ये जो कॉपर सल्फेट लिया है ये विद्युत अपघट्य कहलाएगा। क्या कहलाएगा? विद्युत अपघट्य, यानी कि विद्युत अपघटन करने में सहायता करता है, ठीक है। फिर लिखा है चित्र तीन पॉइंट एक दो के अनुसार, है ना, जो बारह का चित्र है तीसरे पार्ट के अंदर चित्र नंबर जो बारह है इसके अनुसार उपकरण व्यवस्थित किया गया जाता है। हमने यहाँ पर उपकरण व्यवस्थित कर रखा है। विद्युत अपघटन से जब धारा प्रवाहित की जाती है तब एनोड पर स्थित अशुद्ध धातु, देखो एनोड पे क्या थी, हमने अभी पढ़ा था कि एनोड के ऊपर हमने ये जो धातु की छड़ ली है ये अशुद्ध अवस्था में है, ठीक है। तो इसकी बात कर रहा है, तो लिखा है एनोड पर स्थित अशुद्ध धातु विद्युत अपघट्य में घुल जाती है। तो ये विद्युत अपघट्य में घुल जाएगी। विद्युत अपघट्य मतलब कॉपर सल्फेट का जो विलयन लिया है उसके अंदर ये अशुद्ध धातु जो है वो घुलनी शुरू हो जाएगी। ये मोटी छड़ थी, काफी मोटी छड़ थी पहले, ठीक है, और ये जब घुलती जाएगी तो धीरे धीरे पतली हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर ये घुलनी शुरू हो जाती है, जो कॉपर जो धातु है वो इस विलयन के अंदर, कॉपर सल्फेट वाले विलयन के अंदर घुलनी शुरू हो जाएगी। क्लियर। आगे लिखा है इतनी ही मात्रा में शुद्ध धातु विद्युत अपघट्य से कैथोड पर निक्षेपित हो जाती है। यानी कि जो विद्युत अपघट्य के अंदर जो धातु, ये जो एनोड वाली अशुद्ध धातु थी वो कॉपर इस विलयन में घुल गई और अब ये कॉपर कहाँ जाना शुरू हो जाएगा, इस कैथोड की तरफ जाना शुरू हो जाएगा। जो कैथोड की छड़ थी वो पहले पतली छड़ थी, जब कॉपर इस एनोड से कैथोड की तरफ आएगा तो ये छड़ा मोटी होनी शुरू हो जाएगी, क्योंकि इधर जमनी शुरू हो जाती है, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर जो अशुद्ध धातु जो अपन ने ली थी कॉपर की, वो विद्युत अपघट्य में घुलती है पहले, और घुलने के बाद में ये कॉपर जो है वो कैथोड की तरफ आता है। अब आप कहोगे सर ये कैथोड की तरफ क्यों जा रहा है? क्योंकि कॉपर जो धातु है और धातुएँ जो हमेशा होती हैं वो इलेक्ट्रॉन का त्याग करके धनायन बनाती हैं। तो ये धातु जो है प्लस की है, ठीक है, और कैथोड क्या होता है, कैथोड माइनस का किनारा होता है, ऋणावेश होता है। तो हमने ये पढ़ा है, छोटी क्लासों में पढ़ा है कि धनावेश हमेशा ऋणावेश को आकर्षित करेगा, ठीक है, और ऋणावेश हमेशा धनावेश को आकर्षित करेगा। जो विपरीत आवेश होंगे वो एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। तो कॉपर धातु है, धातुएँ हमेशा धनायन होती हैं, याद रखिएगा, धातुएँ धनावेशित होती हैं। तो ये धातुएँ जो है ये इलेक्ट्रॉन का त्याग करके धनावेश बनाती हैं, तो धनायन जो है ऋणायन की तरफ जाना शुरू हो जाता है। इसीलिए एनोड की जो घुली हुई, एनोड पे जो अशुद्ध धातु थी कॉपर की, वो पहले कॉपर सल्फेट में घुलती है और घुलने के बाद में वो कैथोड की तरफ जानी शुरू हो जाती है। तो देखो यहाँ चित्र में दिख रहा है ये कॉपर, ठीक है ना, इधर से इधर जा रहा है, ये कॉपर ये रहा, ये इधर से एनोड से कैथोड की तरफ जा रहा है। क्लियर। चलिए आगे पढ़ते हैं फिर।
विलेय अशुद्धियां विलयन में चली जाती हैं। देखो विलेय अशुद्धियां, कुछ अशुद्धियां ऐसी होती हैं जो इसमें घुल जाती हैं, ठीक है, कुछ अशुद्धियां ऐसी होंगी जो इसमें कॉपर सल्फेट के विलयन में घुल जाएंगी तो वो तो दिखाई नहीं देंगी अपन को, घुल जाती हैं, ठीक है, घुली हुई हमको नहीं दिखेंगी। तथा अविलेय अशुद्धियां, कुछ अशुद्धियां ऐसी होंगी जो घुलती नहीं है, है ना, इस कॉपर सल्फेट के विलयन में नहीं घुलेंगी, वो क्या होंगी, वो नीचे यहाँ इकट्ठी हो जाएंगी। देखो ये दिख रही है अपन को अलग से, है ना, ये रेत मिट्टी कण कुछ भी हो सकता है। तो ये अशुद्धियां जो नीचे यहाँ पेंदे में इकट्ठी हो जाती हैं, इनको अपद्रव्य कहते हैं। ये क्या है, अपद्रव्य, और एक नाम और है एनोड पंक। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक नंबर का छोटा क्वेश्चन बनता है कि एनोड पंक क्या है। तो इसका आंसर क्या होगा कि धातुओं के परिष्करण, धातुओं क्या कर रहे हैं अपन, परिष्करण कर रहे हैं, शुद्ध धातु प्राप्त कर रहे हैं। धातुओं के परिष्करण में प्रयुक्त होने वाली विद्युत अपघटनी परिष्करण के दौरान जब अशुद्धियां अविलेय अवस्था में नीचे तल में, पेंदे में या तल में, है ना, एकत्रित हो जाती हैं। कौन सी अशुद्धियां ये, अविलेय, ये घुलती नहीं है, ठीक है। अशुद्धियां जब नीचे एकत्रित हो जाती हैं तो उसको एनोड पंक कहते हैं। अब एनोड पंक क्यों कहते हैं, क्योंकि एनोड के नीचे है, ठीक है ना। और पंक का मतलब होता है अशुद्धियां, पंक का मतलब क्या है, अशुद्धियां या कचरा या गंदगी, ठीक है ना, गैंग बोल दीजिए, तो ये अशुद्धियां हैं। तो यहाँ क्या लिखा है, विलेय अशुद्धियां विलयन में चली जाती हैं तथा अविलेय अशुद्धियां एनोड तली पर, तली यानी कि जो तल है नीचे जो पेंदा ना, ये रहा ये पेंदा ना, तली पर निक्षेपित हो जाती हैं यानी जम जाती हैं, जिसे एनोड पंक कहते हैं। क्या कहते हैं इसको, एनोड पंक। ये इसकी परिभाषा यहाँ पे क्वेश्चन बनता है। अब देखो ये जो चित्र दिया गया है, इस चित्र के अंदर एक नीचे कुछ बातें भी लिखी हैं, इसको अपन थोड़ा पढ़ते हैं। तांबे का विद्युत अपघटनी परिष्करण किया गया है। क्या कर रहे हैं अपन, शुद्ध तांबा प्राप्त कर रहे हैं, क्योंकि हमने जो पहले जो तांबे के शुद्धिकरण के प्रकरण पढ़े थे तो उस दौरान क्या रह गया था, तांबे के अंदर कुछ अशुद्धियां और रह गई थी, कुछ जो अपद्रव्य है वो रह गए थे, तो उसका परिष्करण करने हैं। अम्लीकृत, यहाँ अम्लीकृत यानी कि अम्ल युक्त है, कॉपर सल्फेट का विलयन विद्युत अपघट्य है। तो देखो ये रहा अम्लीकृत कॉपर सल्फेट का विलयन, जो घोल है ये कॉपर सल्फेट का इसमें मिला हुआ है, जो नीला रंग आपको दिख रहा है ना, कॉपर सल्फेट होता है नीले रंग का, ठीक है ना, कॉपर सल्फेट को नीला थोथा भी कहते हैं। अशुद्ध तांबा एनोड पर है, ये रहा अशुद्ध तांबा, पहले भी आ चुकी है बात तो ये। जबकि शुद्ध तांबे की पट्टी कैथोड का कार्य करती है, शुद्ध तांबे की पट्टी है ये कैथोड की तरफ। विद्युत धारा प्रवाहित करने पर, जो धारा प्रवाहित करेंगे, शुद्ध तांबा कैथोड पर निक्षेपित होता है। जो शुद्ध तांबा है ये इस कैथोड पर यहाँ आना शुरू हो जाएगा, किधर से, अशुद्ध से शुद्ध की तरफ। ये कॉपर जो है इधर जमा हो जाएगा और इधर ये शुद्ध तांबा जो है ये इसको अपन अलग कर लेंगे, बाहर निकाल लेंगे, पृथक कर लेंगे। तो इस प्रकार से बिल्कुल शुद्ध धातु अपन को प्राप्त हो गई है। शुद्ध धातु प्राप्त करने को ही कहते हैं परिष्करण। क्लियर? तो मेरे ख्याल से आपके ये धातुओं के शुद्धिकरण वाला जो पॉइंट है, धातुओं के निष्कर्षण का जो पॉइंट है, बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। हमने इनको अलग-अलग वीडियो के माध्यम से समझने का प्रयास किया है, क्योंकि धातुओं को उनकी अभिक्रियाशीलता के आधार पर तीन भागों में बांटा गया था। निम्न अभिक्रियाशील धातुएं, उच्च अभिक्रियाशील धातुएं और मध्यम अभिक्रियाशील धातुएं, सबके लिए अलग अलग विधियां हमने पढ़ी थी। और अंत में हमने जो पढ़ा है वो बिल्कुल शुद्ध धातु प्राप्त करने के लिए विद्युत अपघटन जो विधि काम में लेते हैं उससे किस प्रकार से अपन शुद्ध धातु प्राप्त करते हैं उसके बारे में हमने विस्तार से धीरे धीरे बिल्कुल एक एक लाइन को समझा है। तो जब भी आप ये पढ़ते हो तो उस दौरान अपने पास अपनी किताब रखिएगा और कुछ बातें जो अलग से मैं बता रहा हूँ उनको आप नोट कर लीजिएगा, किताब के अंदर ही कहीं नोट कर लीजिए या पेन और रजिस्टर अपने साथ में रखिएगा, वहाँ आप नोट कर लीजिएगा। तो चलिए हमने यहाँ पर धातुओं के निष्कर्षण के वाला जो पॉइंट है, इस पाठ का जो चौथा पॉइंट है उसको समझा। और अगले वीडियो में हम इस धातुओं के निष्कर्षण से संबंधित जो तीन क्वेश्चन यहाँ पाठ के बीच में दिए गए हैं, जो पाठगत क्वेश्चन है, उनके बारे में हम जानकारी प्राप्त करेंगे। धन्यवाद।